भारतिय वायू सीना के विंग कमांडर अभिनंदन वर्दमान वतन वापस लोट आए हैं। भारत को सौपा जाएगा जिसके बाद घंटे बढ़ते चले गए। आखिरकार पाकिस्तान विंग कमांडर अभिनंदन को रात 9 बच कर 20 मिनट पर भारत को सौप दिया। पाकिस्तान ने उनकी रिहाय का समय दो बार टाल दिया। पाकिस्तान ने अभिनंदन को भारत को सौपने से पहले एक विडियो रिकॉर्ड किया। इसके बाद ही उन्हें सीमा पार करके स्वदेश जानी दिया गया। सूत्र ने ये जानकारी दी है। हलांकि ये स्पस्ट नहीं हो पाया है कि उन्हें दबाव में कैमरे के सामने बयान देने को कहा गया या नहीं। सोचल मीडिया पर वाइरल हुए इस विडियो में साथ कट हैं जो संकेत देते हैं कि इसे परोक्ष रूप से पारकेस्तानी रुख के अनुरूप करने के लिए इसमें बहुत काट चार्ट की गई है। उनका जोश काफी उंचा था उसी समय पाकिस्तानी आर्मी के लोजवान आये और उन्हों ने मुझे बचाया बहां से पाकिस्तानी आर्मी के कप्तान थे वो आये उन्हों ने मुझे इन लोगों से बचाया मुझे और कुछ होने ने ने दिया फिर हो मुझे अपने अपने पाकस्तानी आर्मी जो है वो बहुत ही प्रोफेशनल सर्विस है I see peace in it I have spent time with the Pakistani army I am very impressed Indian media बात हमेशा पड़ा चड़ा के कहती है जो छोटी सी चीज होती है उसका बहुत ही उसको इतना आग लगा के इतनी मिर्च लगा के बोलते हैं उसमें लोग बेकावे में आ जाते हैं रात आने के साथ लोगों का इंतजार बस बढ़ता ही चला गया रात ढलने के साथ लोग सासे थाम कर पाइलेट अभिनंदन की एक जलक का इंतजार करते रहे विंग कमांडर अभिनंदन को पाकिस्तान द्वारा पकड़े जाने का मुद्दा दोनों देशों के बीच तनाव का केंदर बना हुआ था इस बीच भारत ने वागा अटारी सीमा पर बीटिंग दे रिट्रीट समारों को स्तगित कर दिया क्योंकि अनुमानित 20,000 लोग वहां एकत्र हो गए थे Bureau Report, BHBC News